नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, बहुत मैसिव खबर निकलकर सामने आ रही है चीन से, और ये एक ऐसी खबर है कि आप में से ज़्यादातर लोगों ने ना इसके बारे में कभी सुना होगा ना ही देखा होगा, और इसीलिए मैं कहूँगा कि इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और जो डाटा मैं आपको यहाँ पर दूंगा उसे बहुत ही ध्यान से देखिएगा और सुनिएगा। तो चलिए बिना समय गंवाए वीडियो को हम अपनी शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, खबर कुछ ऐसी है कि चीन के अंदर से कुछ सैटेलाइट इमेज निकलकर सामने आई है, और जो ये सैटेलाइट इमेज है वो चीन में, जो चीन का शिनजियांग राज्य है वहां से निकलकर सामने आई है। और आपको बता दूं कि जो शिनजियांग है वो भारत के बेहद ही करीब पड़ता है। आपको याद भी होगा कि शिनजियांग में ही चीन का एक बहुत बड़ा एयरबेस है, होटान एयरबेस, जहां पर भारत से विवाद के समय चीन ने अपने एस ट्वेंटी बॉम्बर तैनात कर दिए थे। तो खैर, अगर इन सैटेलाइट इमेज की बात करें तो क्या है इनमें, तो इनमें देखिए रहा स्क्रीन पर आप देख भी सकते हैं कि एक साढ़े ग्यारह सौ फीट लंबा और साढ़े चार सौ फीट चौड़ा एक हैंगर है। आपको बता दूं कि जो हैंगर का इस्तेमाल किया जाता है मेनली लड़ाकू विमान को खड़ा करने में, या फिर बात करें तो जो बॉम्बर्स होते हैं, वायुसेना के एयरक्राफ्ट होते हैं, इन्हें सुरक्षित खड़ा करने में किया जाता है। लेकिन जितना लंबा चौड़ा और ऊंचा ये हैंगर है, ना तो ये लड़ाकू विमानों के लिए है, ना ही किसी बॉम्बर या एयरक्राफ्ट के लिए है, ये उससे भी बड़े किसी हथियार के लिए है और उसका नाम है एयरशिप। विशेषज्ञों ने बताया है कि चीन इसमें अपना एयरशिप तैनात कर रहा है, जो भारत के लिए एक बहुत ही ज़्यादा बुरी चीज़ है। हालांकि एयरशिप का क्या इस्तेमाल होता है, क्यों ये खतरनाक है, वो तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन आपको कुछ और सैटेलाइट इमेज दिखा देता हूं। स्क्रीन पर आप देखिए और सैटेलाइट इमेज, ये बताया गया है कि जो ground based missile defence system है और इसके अलावा एंटी सैटेलाइट लेजर वेपन्स है, ये उनकी इमेज है जो चीन ने अदर साइड पे इस हैंगर के बना के रखी हुई है। इसके अलावा भी कुछ और हथियार है जैसे कि electromagnetic pulse, high power microwave weapons और इसके अलावा टेस्टिंग फैसिलिटी भी यहाँ पर बना ली है। यानी कि चीन ने एक ऐसा स्पेशलाइज एरिया बना लिया है जहां पर वो अपने फ्यूचर वेपन को तैनात एवं टेस्टिंग कर सकेगा, वो भी भारत के बेहद करीब। लेकिन अब बात करें एयरशिप की, एयरशिप का काम क्या है और क्यों खतरनाक हो सकती है भारत के खिलाफ ये? दरअसल जो एयरशिप होते हैं ना, मेनली इनका इस्तेमाल किया जाता है आज की तारीख में सर्विलांस के लिए, इसके अलावा दुश्मन की जासूसी करने के लिए। क्या आप कहेंगे कि इस काम के लिए तो ड्रोन मौजूद है चीन के पास, लड़ाकू विमान भी है, तो ऐसा इसमें क्या खास है जो उनसे अलग बनाता है इसे? तो वो है कॉस्ट। दरअसल जो लड़ाकू विमान होते हैं, ड्रोन होते हैं, कहीं ना कहीं उन्हें उड़ाने की और उनकी मेंटेनेंस की जो कॉस्ट होती है बहुत ज़्यादा हाई होती है। वहीं स्पेसशिप को आप मानकर चलिए, जैसे कि आप अपने घर में एक बार सोलर प्लेट लगवा लेते हैं, वन टाइम खर्चा होता है, शुरू शुरू में बहुत पैसे लगते हैं, लेकिन फिर आपको मुफ्त में बिजली मिलने लगती है। स्पेसशिप के साथ भी ऐसा ही है, शुरू शुरू में इसे बनाने में बहुत पैसा खर्च आता है, इसका हैंगर बनाया जाता है, एक स्पेशल बेस बनाया जाता है, लेकिन जब एक बार ये बन जाता है तो इसे मेंटेन करने का, इसे रन करने का, उड़ाने का खर्चा बिल्कुल मिनिमम है। ऐसे में चीन बहुत ही कम पैसा खर्च करके भारत की लगातार चौबीसों घंटे जासूसी करवा सकता है इसके जरिए। हालांकि जासूसी के अलावा क्या ये बम दाग सकता है या मिसाइल दाग सकता है? तो जी नहीं, सिर्फ इसका यही काम है, सर्विलांस एंड स्पाइंग। हालांकि अगर आप इस पूरे पैकेज को देखें, यानी कि चीन ने जहां पर ये बेस बनाया है वहां पर एयरशिप भी है, आपको माइक्रोवेव वेपन्स भी मिलेंगे, इसके अलावा आपको लेजर सिस्टम भी मिलेंगे, यानी कि ओवरऑल अगर आप पैकेज देखें तो वाकई में ही भारत के लिए एक बड़ा डेंजर ये बन चुका है। भारत को जल्द ही इसकी काट ढूंढनी होगी। हालांकि आपका इस पर क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा, साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Thank you very much for watching video.